ऐसी नौबत आएगी नहीं। भारतीय जनता पार्टी की हैट्रिक लगेगी और सरकार बनेगी। मैं पहले भी बोल चुका था और अब भी बोल रहा हूँ, एकदम बिल्कुल साफ।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है desh rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में चुनाव है, विधानसभा का चुनाव, हरियाणा की सरकार चुनने का चुनाव। हरियाणा के अंदर अगले पाँच साल तक कौन शासन करेगा, किसकी सरकार चलेगी, ये पाँच अक्टूबर को हरियाणा के मतदाता तय करेंगे। लेकिन मतदाताओं को भ्रमित करने के लिए भी एक अलग से एक, मैं अगर कहूं कि राजनीति चल रही है। वैसे अगर आपसे कहें कि जो राजनीति एक खेल है, हर खेल की कोई नीति होती है, लेकिन राजनीति की अब कोई नीति नहीं रही। राजनीति का मतलब यह है कि जो आपकी नीति चल जाए वो राजनीति है, और जबकि राजनीति का सही शब्द का अर्थ हुआ करता है कि नीति से चलने वाला राज, जो नीति के हिसाब से चलाया जाए वो राज, वो राजनीति होती है। मैं आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि जब हरियाणा के अंदर चुनाव हो रहा है, विधानसभा का चुनाव, तो इस चुनाव के अंदर कहने के लिए तो पांच प्रमुख पार्टियां चुनाव मैदान में हैं, पांच राजनीतिक दल। उन राजनीतिक दलों में जो प्रमुख पार्टियां हैं वो कांग्रेस है, भारतीय जनता पार्टी है, आम आदमी पार्टी है, ये तीनों राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं। उसके बाद क्षेत्रीय पार्टियों में इंडियन नेशनल लोकदल और जननायक जनता पार्टी है। उसके बाद एक पार्टी ऐसी है जो जननायक जनता पार्टी से समझौता करके हरियाणा के चुनाव में पहली बार है, वो है आजाद समाज पार्टी, चंद्रशेखर आजाद की पार्टी, रावण की पार्टी। और दूसरी पार्टी है बहुजन समाज पार्टी, जो हरियाणा के अंदर चुनाव तो लड़ती है लेकिन उसका भी एक अलग ही सिस्टम रहा करता है। मैं जो आपसे कह रहा था कि राजनीति, और राजनीति में आपको यह बता रहा था कि हर दल आजकल उस हिसाब से चल रहा है कि जो उसकी नीति में उसके खांचे में फिट बैठ जाए। हरियाणा के अंदर एक बात चल रही है, कहने के लिए तो जो मैंने आपको बताया, पहले आपको बताया पांच राजनीतिक पार्टियां हैं, और या ये कह दूं कि तीन राजनीतिक दल और दो अलायंस, इस प्रकार से ये चुनाव मैदान में है। लेकिन जैसा माहौल हरियाणा के अंदर बनता हुआ दिख रहा है, जिस प्रकार का माहौल हरियाणा में सामने आ रहा है, अगर आप उससे आप ये कह लें कि ऐसा लगता है कांग्रेस वर्सेस ऑल वाली स्थिति बन गई है। कांग्रेस वर्सेस ऑल, यानी कि एक तरफ कांग्रेस और दूसरी तरफ सभी राजनीतिक पार्टियां। आप कहेंगे ऐसा क्यों? मैंने आपके साथ कई वीडियोस शेयर किए, आप पहले इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक में जाकर के देखें, जिसमें मैंने आपको बताया था कि ऐलनाबाद में मीनू बेनीवाल का आना क्यों नहीं हुआ और बड़शामी साहब का जो चुनाव हो रहा है लाडवा सीट पर।
दूसरी, मैंने आपसे एक वीडियो शेयर की थी पलवल को लेकर के कि पलवल बहुजन समाज पार्टी का जो कैंडिडेट हुआ वो एक रोज पहले तक भारतीय जनता पार्टी का सक्रिय कार्यकर्ता था। और एक वीडियो मैं आपके साथ आज जो शेयर कर रहा हूं, इसके अंदर सबसे प्रमुख बात यह है दोस्तों, आज नामांकन वापसी का दिन था, अंतिम दिन नामांकन वापसी का। शाम को तीन बजे तक, अपराह्न दोपहर से पहले के तीन बजे तक जो कैंडिडेट जिनको ये लगता था कि उनसे गलती हो गई नामांकन करने में, यानी कि जिन्होंने सोचा कि गलती से नामांकन कर दिया, या वो लोग जिन पर कोई दबाव प्रेशर थे वो लोग, और या फिर जिनके आकाओं ने, राजनीतिक दलों के मुखियाओं ने उनको कोई इशारा कर दिया, तो उन्होंने अपने नामांकन वापस ले लिए। आज जो नामांकन वापस हुए उसके अंदर सबसे चौंकाने वाला नाम सिरसा का था। भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट रोहतास जांगड़ा का नामांकन वापस हुआ। भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट, बहुत बड़ी बात है। अब भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में नब्बे नहीं नवासी सीटों पर चुनाव लड़ेगी। और अगर मैं अगला कहूं तो फिर दूसरा जो नामांकन वापस हुआ वो नामांकन वापस हुआ इंडियन नेशनल लोकदल के कैंडिडेट का, बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट का, यानी कि जो गठबंधन प्रत्याशी था महेंद्र सिंह उनका नाम है, और वो विधानसभा सीट है बादली। ओम प्रकाश धनखड़ वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता। और तीसरा जो नामांकन वापस हुआ वो नामांकन वापस हुआ जननायक जनता पार्टी के कैंडिडेट का, और वो नामांकन वापस हुआ अहीरवाल की सरजमी से। अब इन तीन नामांकन के वापस होने के मायने क्या हैं? हालांकि और बहुत सारे हुए। आज राजीव जैन का नामांकन वापसी हुआ, भारती सैनी का नामांकन वापस हुआ नारनौल से, और भी कई लोगों ने अपने नामांकन, अपने पर्चे वापस लिए। वो लोग जो कांग्रेस के कैंडिडेट के तौर पर मैदान में थे, जिनको कांग्रेस ने मना लिया, उनके वापस हुए। निर्दलीय जो बागी होकर मैदान में आ गए थे, वो बागी भारतीय जनता पार्टी वाले जो मैदान में आ गए थे, उनको भाजपा के नेताओं ने मना लिया, वो वापसी हुए। लेकिन ये जो तीन नामांकन वापस हुए, सबसे पहले मैं आपसे बात कर लूं सिरसा के नामांकन वापसी की। Gopal Kanda का एक वीडियो शेयर हो रहा था, एबीपी न्यूज पर उनका इंटरव्यू था, और एबीपी न्यूज के सौजन्य से ही मैं आप उसको एक क्लिप दिखा देता हूं जिसके अंदर Gopal Kanda कह रहे हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार तीसरी बार हरियाणा में बनेगी और वो उसको सरकार को समर्थन देंगे। आप पहले एक बार Gopal Kanda को सुनिए, इसमें क्या कह रहे थे।
ऐसी नौबत आएगी नहीं, भारतीय जनता पार्टी की हैट्रिक लगेगी और सरकार बनेगी। मैं पहले भी बोल चुका था और अब भी बोल रहा हूं, एकदम बिल्कुल साफ।
मतलब आप त्रि,
मतलब, मतलब क्या कि देखो, हम सरकार बनाएंगे।
त्रिकोणीय मुकाबले में आप खड़े हैं, बीजेपी का कैंडिडेट आपके खिलाफ है और आप कह रहे हैं कि बीजेपी की सरकार बने।
त्रिकोणीय मुकाबले हमने हर बार ये बात कही है, आप मेरे पिछले इंटरव्यू कुछ भी निकालें कि सरकार हम बनाएंगे और इस बार भी सरकार हमसे होगी। अब हमारा एनएलडी, बीएसपी, हलोपा जो हमारा समझौता है उसमें जो सीटें आएंगी उससे सरकार हम बनाएंगे और सरकार बनेगी।
हम्म। ये बड़ी बात आप कह रहे हैं कि अगर जीत जाते हैं तो समर्थन आप बीजेपी को ही करेंगे, कोई टूट नहीं, कोई रिश्ता खराब नहीं।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, हम बिल्कुल बीजेपी को ही समर्थन करेंगे और बीजेपी की ही हैट्रिक लगेगी, इस बात में कोई दो राय है नहीं।
तो आपने सुना, Gopal Kanda पहले ही कह रहे हैं, अपना नामांकन उन्होंने किया हलोपा के कैंडिडेट के तौर पर, अपनी पार्टी के कैंडिडेट के तौर पर। आपको ध्यान होगा, जो राजनीति में रुचि रखते हैं उनको तो खासकर ध्यान होगा, Gopal Kanda की पार्टी हरियाणा लोकहित पार्टी एनडीए का पार्ट रही है, आज भी पार्ट है, वो कहते हैं आज भी हम हिस्सा हैं। इसके साथ साथ सबसे दूसरी बड़ी बात यह है कि धर्मेंद्र प्रधान से लेकर अमित शाह तक और nayabsinghsaini से लेकर मनोहर लाल तक हर दरवाजे पर थे Gopal Kanda. 15 सीटों से मांग शुरू हुई थी और 2 पर जाकर अटक गई थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनको कोई सीट नहीं दी थी। अचंभा हुआ था जब रोहतास जांगड़ा को कैंडिडेट बनाया गया भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। इधर गोकुल सेतिया कांग्रेस से कैंडिडेट हो चुके थे, क्योंकि अब Gopal Kanda कहां से कैंडिडेट होंगे। अभय सिंह चौटाला उनके समर्थन में सभा को संबोधित करने गए और उनको अपना समर्थन दे आए। एक दौर वो था जब अभय सिंह चौटाला कहा करते थे कि गोकुल सेतिया शेर है और एक शेर उनको भी चाहिए, और फिर अब वो दौर आ गया कि उन्हीं Gopal Kanda के मंच पर थे जिनसे 36 का आंकड़ा हो चुका था, उन Gopal Kanda के मंच पर थे जिनके साथ में तमाम विवाद सामने आए थे। हालांकि Gopal Kanda और चौटाला परिवार का जो पिछला जो संबंध था, रिश्ता नाता, वो बहुत प्रगाढ़ था, लेकिन 2009 के बाद जो वो संबंध बने वो उसकी भी कहने की कोई बात नहीं है, वो एक लंबी दास्तान है। इस सबके बावजूद जब Gopal Kanda के मंच पर होते हैं अभय सिंह चौटाला, Gopal Kanda के मंच पर होते हैं बहुजन समाज पार्टी के नेता, और एक गठबंधन बन जाता है हरियाणा स्तर पर, जो इनेलो और बसपा का गठबंधन था, उसमें एक सीट पर चुनाव लड़ते हुए Gopal Kanda की पार्टी साथ जुड़ जाती है। यहां बात जोड़ना बहुत जरूरी है कि जो उपचुनाव हुआ था 2021 में किसान आंदोलन के बाद, उस उपचुनाव में गोविंद कांडा भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट थे और अभी तक गोविंद कांडा ने भारतीय जनता पार्टी छोड़ी भी नहीं। मीनू बेनीवाल भारतीय जनता पार्टी के सशक्त कैंडिडेट हो सकते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इससे पहले ऐलनाबाद में अपना कैंडिडेट उतारा अमीर चावला। इधर सिरसा के अंदर एक खेल हुआ और जो आज खेल सब कुछ सामने आ गया। तो इस लिहाज से मैं कह रहा था कि राजनीति नहीं, वो नीति जिससे अपना राज आ जाए, किसी प्रकार से भी ये न केन प्रकरण अपना राज आ जाए।
और जब बादली से कैंडिडेट का नामांकन वापस होता है जो 20 घंटे से गुमशुदा थे, तो सवाल तो वहां भी उठेंगे, सवाल वहां भी उठेंगे कि आखिर ऐसा कैसे हुआ। और अगर बात पलवल की आ जाएगी तो जो इनेलो और बसपा जो हरियाणा की तीसरी शक्ति, ये भी हमने आपसे कहा था कि थर्ड चॉइस बन रही है, लेकिन क्या आंतरिक तौर पर इंटरनल कोई समझौते चल रहे हैं और उन समझौतों के तहत ये सब कुछ हो रहा है। इनेलो और बसपा गठबंधन की टिकट पलवल से जिन नेता को मिलती है, मैं नेता कहूं उनको या कार्यकर्ता कहूं या क्या कहूं, जिनको टिकट मिलती है उन्होंने आज तक कभी कहीं टिकट मांगा नहीं था। टिकट मिलने से एक दिन पहले तक वो भारतीय जनता पार्टी के नारे लगा रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के जो पलवल के प्रत्याशी थे उनके समर्थन में वो उनके कसीदे पढ़ रहे थे, लेकिन एकाएक टिकट वहां मिल जाता है। इसलिए आज कहना पड़ा कि हरियाणा के अंदर अलग-अलग गठबंधन नहीं, ऐसा लगता है जैसे कांग्रेस वर्सेस ऑल हो चुका है। और इस चुनाव के अंदर ऐसे रंग और बहुत सारे सामने आएंगे। आपसे जिक्र कर रहा था मैं अहीरवाल के अंदर जेजेपी के कैंडिडेट का नामांकन वापस होने का। जेजेपी के जो प्रत्याशी ने अपना जो नामांकन वापस लिया बावल विधानसभा सीट से, और उन्होंने ये कहा कि उनको अपनी पार्टी के नेताओं कार्यकर्ताओं का समर्थन नहीं मिल रहा। ये सारी बातें हैं जो अलग-अलग इशारे करती हैं, जो इंगित करती हैं कहीं कुछ चल बन पक रहा, कुछ ना कुछ तो जरूर हो रहा है। तो आपको क्या लगता है कि हरियाणा के चुनाव के अंदर क्या किसी और प्रकार की नीति भी चल रही है, और क्या राज लाने के लिए नीति और अनीति कोई मायने नहीं रखती? और आपको क्या लगता है कि हरियाणा विधानसभा चुनाव का परिणाम क्या होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें desh rojana.